मारा है लास्ट नंपर हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर हैलोा कीह और जो भी कमपाउंड से उन सबको डिस्कस कर लिया था है और लास्ट पर प्लांप और ně को भी डिसकस किया था और उसी के अंतरगत हम लोगों ने क्लोरोफार्म आइडोफार्म डिसकस कर लिया था है आइडोफार्म डिसकस कर चुगे थे लेकिन इसको यह आइडोफार्म को दुबारा डिसकस कर रहे हैं कि ट्राइडोफार्म के अंतरगत क्लोरोफार्म आइडोफार्म को डिसकस किया था तो क्लोरोफार्म को बनाने की जो विद्या होती है अब ट्री प्रोसेस इंडेस्ट्रिल प्रोसेस उन सबको डिसकस कर लिया था उनकी जो केमिकल प्रोपर्टीज थी उनको भी डिसकस किया और इसी के पश्चा इसी में आगे पढ़ेंगे आगे से आईडो फार्म है इसका फामुला होता है आईडो फार्म को आईडो फार्म को लेवर्ट्री प्रोसेस क्या है लैब में इसको कैसे बनाते हैं आईडो स्पार्मों को तो आईडो फार्म बनाने के लिए अे आईडिन और लुटा में capture के साथ कम आईडिन और इंडिन की ऑडिन हृव इस प्राप्त होता है इस प्रकार से इसमें एक्षान और सोडियम आइड्रोगसाइड से कराते हैं तो आइडोफान सोडियम फार्मेट सोडियम आइड्रोगसाइड और जल प्राप्त होता है और इसका सेकंड मैटेड है एसीटोन CS3-COCS3 एसीटोन या टू प्रोपेनोन आयूपेसी ना होगा एसीटोन का CS3-COCS3 का 2 और सोडियम और सोडियम और एड्रोगसाइड से करा दे तो ऐड्रोफान और सोडियम आइड्रोगसाइड होता है तो इस प्रकार से आयोडियन और सोडियम अईड्रोकसाइड इनकी रियक्शन या असीटूल किसी से भी करा देते हैं, असीटूल से तो इसे हमें आइडोफ़म प्राप्त होता है, या ट्राई आइडो ने प्राप्त होता हैं, है तो इस प्रकार से यह Two United में हम लोग आट्वफर्म या ट्राय आड्व में प्राप्त करते हैं कि है तो यह ट्रायय עट्व मेथिन यह यह अएड्यल से करा दे यह सटून से तो । अब इसके बाद इसमें देखते हैं इसकी फिजिकल प्रोपर्टीज क्या क्या होती तो आइड़ो फॉर्म डार्क यलो कलर का होता है गहरे पीले रंग का होता है allez और इसका मेंटेगं पॉयंटब स्यूंदे ही कविन और यह जल नहीं होता है disorder traumatic is कार्बनिक विलाइकों में गुल जाता है और यह आड़ोफार्म रखा रहता है काफी समय तो यह अपने आप डिकंपोज हो जाता है इससे आयोडीन जो होती इससे निकल जाती देले देले रखे रखें यह डिकंपोज होता रहता है है अब इसमें जाना फिकल प्रोपर्टीज देख लेते हैं कि आइडो फार्म यह ट्राइड़ोमेतीन का रिडेक्शन कराते हैं जिंक और एस इल की प्रते स्मय तो इस मेद्हेश होता चीसटू आइट और प्राप्त हो जाता है इसके प्षार आईडोफर्म यह ट्राइडो मेथीन की रियक्शन इसका सोडियम आईडोगसाईट से कराकते हैं तो सोडियम फॉर्मेड, सोडियम आउडाइड और वाटर मालिकूल स्प्राप्प नेक्स्ट इसमें एक रियक्शन बहुत इंपोर्टेंट है जो हम लोगों ने पढ़ई है, वो कौन सी है, कार्बिल आमीन रियक्षन, कार्बिल आमीन रियक्षन में यह primary amine की टेस्टिंग की जाती है, तो इसमें कोई भी primary amine हो, एलिफेटिक या एरोमेटिक एलिफेटिक मतलब की C2H5NH2 या एरोमेटिक C6H5NH2 ठीक है ना अधिल एमिन या एनिलीन एरोमेटिक या जो है वो C6H5NH2 क्या होता है एनिलीन होता है तो प्रैंबरिफिक इलिफेटिक या एरोमेटिक किसी की लिफेशन आयडोफर्म और पूतैय। अधुसले में खर्म संधोता, तो यह है प्रय। एलिफेटिक या एक्षाँम मेर्र चर्जदम्री में प्रिसले कर्दर को होता है चोडिक सपया बहुत ही special type की smell होती है, बहुत ही खराब, इसी से इसका testing होती है, तो इसे हम isocyanide testing भी क्याती है, इसे carbylamine reaction भी क्याते हैं और isocyanide testing भी क्याते हैं, क्योंकि isocyanide इसमें बनता है और उसी की smell से इसकी primary amines की पहचान होती है, तो इस प्रकार से ये carbylamine reaction या isocyanide testing, आइडोफाम की reaction, silver powder, AG, आइडोफाम CHI3 और ये CHI3, दो आइडोफाम के molecule और ये silver powder, रजक्चूण, तो आइडोफाम की reaction, silver powder से कराते हैं, तो acetylene gas C2H2 प्राप्त होती है, तो इस प्रकार से इसमें ये इसकी chemical properties हैं, तो इसमें आइडोफाम बराने के लिए दो मेहते हैं, iodine और sodium hydroxide की reaction, alcohol से या acetone से, किसी से भी करा देते हैं, तो क्या प्राप्त होता है, आइडोफाम प्राप्त होता है, आइडोफाम यलो कलर का solid crystals होते हैं, और इसका melting point 392 Kelvin होता है, और ये water insolubin होते हैं, जल में नहीं होते हैं, जो organic solvent होते हैं, आइडोफाम कापी समय तक रखा रहता है, तो ये decompose हो जाता है, इससे iodine निकल जाती है, इसका reduction कराते हैं, जिंक और एसल की presence में, तो methylene iodide प्राप्त होता है, और sodium hydroxide से reaction कराते हैं, आइडोफाम की, तो sodium form में sodium iodide और water molecule मिलता है, कार्भिल अमीन reaction में, primary amine, aliphatic या aromatic किसी की भी reaction, आइडोफाम और potassium iodide से कराते हैं, तो ये isocyanide मिलता है, और isocyanide की special type की smell के काण इसकी पहचान होती, primary amines की इसलिए इस carvill amine reaction को isocyanide testing भी कहते हैं, और आइडोफाम की, silver powder या रजट चूण से reaction करा देते हैं, तो क्या प्राप्त हो जाता है, acetylene gas प्राप्त होती है, तो इस प्रोसेस से acetylene gas भी बनाई जाती है, अब इसका use किसमे करते हैं, इसका उप्योग किसमे किया जाता है, आइडोफाम का, तो आर्डोफाम को यूज करते हैं, primary amine की testing में, ठीक है ना, primary amine, aliphatic या aromatic, इसकी testing में क्या जाता है, जिससे कि हम कार्भिलमीन या की टेस्टिंग में इसका यूज क्या जाता है और यह अटिसेटीक भी होता है प्रतुरोधी के रुप में भी इसे उसका उपयोग किया इस प्रकार से यह आधो फार्म हम लोगों ने पढ़ा अब नेक्स्ट पर हम लोग यह हैलो एलकेंज समाप्त हो गया अब इसमें इसके परशाथ हैलो एरींज इसका है टोपिक समाप्त हैलो एलकेंज और हैलो एरींज को हम लोग डिसकस करेंगे दन्यवाद